बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to my YouTube channel. तो आज मैं आप लोगों से kaddu ka salan की recipe शेयर करूंगी जो कि बहुत ही मज़े का बनता है। तो यहाँ पर मैंने प्रेशर कुकर लिया है। तो यहाँ पे मैंने हाफ़ के जी kaddu लिया है जिसको मैंने छील के अच्छे से धो लिया था और फिर काट लिया। तो अब हम इसमें डाल देंगे। तो इसकी कटिंग आप किसी भी शेप में काट सकते हैं। तो ये मैंने इस तरह से छोटे-छोटे इसके पीस कर लिए थे, तो वो मैंने इसमें डाल दिए हैं। तो अब मैंने इसमें एक मीडियम साइज़ का कटा हुआ टमाटर लिया है, एक मीडियम साइज़ का कटा हुआ प्याज लिया है, दो अदद कटी हुई सब्ज़ मिर्च ली हैं। तो ये सब चीज़ें हम इसमें डाल देंगे। वन टीस्पून मैंने इसमें नमक डाल दिया है। वन टीस्पून ही इसमें मैंने पीसी हुई सुरख मिर्च डाल दी है। हाफ़ टी स्पून हमने इसमें हल्दी डाल दी है। हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें चिली फ्लेक्स डाल दी है। तो अब हम इसमें एक बड़ा कप पानी डाल देंगे। तो पानी आपने इसमें ज़्यादा नहीं डालना। तो अब हम इसको चम्मच के साथ इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये हमारा kaddu आज बहुत ही मज़े का और मलाई की तरह बनेगा। तो आपने वीडियो को एंड तक देखना है, स्किप आपने बिल्कुल नहीं करना। तो अब हम प्रेशर कुकर को बंद कर देंगे और इसके ऊपर वेट रख देंगे और फ्लेम को ऑन कर देंगे। तो इसको टाइम हमने सात मिनट देना है। तो यहाँ पे सात मिनट हो चुके हैं। तो अब हम प्रेशर कुकर को खोलते हैं। तो ये देखिए हर चीज़ अच्छे से गल चुकी है, kaddu भी, टमाटर, प्याज, हर चीज़। तो अब हम इसको एक कढ़ाई में निकाल लेंगे। तो यहाँ पे हमने इसको कढ़ाई में निकाल लिया है। तो ये देखिए चम्मच के साथ हम इसको इस तरह से दबा के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसी दौरान अगर आप चैनल पे नए हैं तो आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकॉन भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो यहाँ पे हमने kaddu को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब ये थोड़ा बहुत पानी रहता है, इसको भी हम अच्छे से खुश्क कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने फ्लेम को हाई कर देना है ताकि जल्दी से पानी खुश्क हो जाए। तो अब यहाँ पे मैं इसमें कुछ मसाले ऐड करूँगी। वन टीस्पून मैं इसमें पीसा हुआ ज़ीरा डाल दूँगी। वन टीस्पून ही इसमें मैं पीसा हुआ खुश्क धनिया डाल दूँगी। तो इन मसालों को हम चम्मच के साथ अच्छे से इसमें मिक्स करेंगे। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर किया करें।
तो ये देखिए, यहाँ पे पानी खुश्क हो गया है। तो अब हम इसको साइड पे करते हैं। इसके लिए हम तड़का तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक पैन लिया है और इसमें मैंने फोर टेबलस्पून कुकिंग ऑयल लिया है। तो इस कुकिंग ऑयल को हम गरम करेंगे और फिर मैं इसमें वन टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट इसमें डाल दूँगी। तो इस पेस्ट को हम अच्छे से फ्राई करेंगे। तो इस तड़के से आज kaddu बहुत ही मज़े का बनने वाला है। तो यहाँ पे फ्लेम को आपने लो रखना है। तो अब मैं इसमें वन टेबलस्पून साबुत ज़ीरा डाल दूँगी। ये देखिए, इसमें हम साबुत ज़ीरा डाल देंगे। इससे इसकी खुशबू और भी अच्छी हो जाएगी। तकरीबन पाँच से छः अदद मैंने इसमें साबुत सुरख मिर्च डाल दी हैं। तो इन सब चीज़ों को हम अच्छे से इस ऑयल में फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारा तड़का तैयार हो चुका है। तो अब जो हमने kaddu बनाकर रखा हुआ था तो ये तड़का हम उसमें डाल देंगे। तो आप भी इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में एक प्यारा सा कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि आपकी ये recipe कैसी बनी है। तो यहाँ पे मैंने इसमें पहले सब्ज़ धनिया डाल दिया है, तो अब हम ये तड़का इसमें डाल देंगे। तो ये माशाल्लाह आज हमारा kaddu ka salan बहुत ही मज़े का तैयार हुआ है। तो इसको हम अच्छे से इसमें मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद फिर हम इसको सर्व करेंगे। तो ये देखिए, देखने में जितना खूबसूरत लग रहा है, ये खाने में भी उतना ही मज़े का बना है। तो आप भी इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।